दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार के ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले हम लोग बात करेंगे सी टेट की बेस्ट बुक की। अगर आप लोग सी टेट की परीक्षा देने वाले हैं तो आप लोग इस पुस्तक को ले सकते हैं। ये चक्षु प्रकाशन की पुस्तक है। इस गाइड में दस प्रैक्टिस सेट पेपर हैं और पांच सॉल्व पेपर है। कक्षा एक से पाँच तक के लिए ये पुस्तक है। सभी कापी किताबों की दुकानों में आपको ये पुस्तक देखने को मिल जाएगी। अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। इस पुस्तक की कुछ खासियत है कि जो सीबीएसई ने हाल ही में पैटर्न में बदलाव किया है, प्रॉब्लम सॉल्विंग के जो क्वेश्चन है वो ज़्यादा होंगे, एनालिटिकल जो क्वेश्चन है वो ज़्यादा होंगे, परीक्षा ऑनलाइन भी होगी, उसी के हिसाब से ये जो पुस्तक है वो तैयार की गई है। और इस पुस्तक में जो प्रश्न दिए हुए उनकी व्याख्या भी काफ़ी विस्तृत तरीके से दी गई है। सी टेट की केवल प्रैक्टिस सेट और सॉल्व पेपर ही नहीं, अलग अलग विषय की भी किताबें आती हैं। जैसे यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र हिंदी की भी आती है, संस्कृत की भी आती है, इंग्लिश की भी आती है और एक प्रैक्टिस सेट बुक जो है वो अलग से आती है। इनकी भी जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, वहां पर जाकर के इन पुस्तकों को आप लोग ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की सूचनाओं को। और पहली जो सूचना है वो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से शुरुआत करते हैं। जिस तरीके से आप लोग देख रहे हैं थंबनेल, उसी के हिसाब से हम लोग चर्चा करेंगे, लेकिन आप लोग वीडियो को पूरा देखने की कोशिश करें, वीडियो को भगा भगा करके बिल्कुल ना देखें। जितनी भी सूचनाएं आपको दिख रही हैं सब एक से बढ़कर एक महत्वपूर्ण सूचना ही मैं सुबह की वीडियो में लाता हूं। सबसे पहले जो सूचना ये देखिए लिखी हुई यहाँ पर यूपी ट्रिपल एस सी की है, सम्मिलित अवर अधीनस्थ सेवा का अंतिम चयन परिणाम। इसके बारे में मैंने कल सुबह ही जानकारी दी थी कि आपको कल देर शाम जो इसका परिणाम देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर देख सकते हैं लोग कि आप लोग की जो पद है वो रिक्त रह गए हैं, कटाफ भी जारी कर दिया गया है, योग्य अभ्यर्थी नहीं मिले हैं। यहाँ पर लिखा है अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने सम्मिलित अवर अधीनस्थ सेवा भर्ती 2016 का अंतिम चयन परिणाम घोषित कर दिया। छह सौ इकतालीस रिक्त पदों के सापेक्ष तीन सौ चौवन अभ्यर्थी चयनित हुए हैं, दो सौ सत्तासी पद जो है वो खाली रह गए हैं। ऐसा पहली बार हुआ यूपी ट्रिपल एस सी की भर्तियों में ऐसा नहीं होता है। आयोग ने कटा भी जारी कर दिया है। आयोग के सचिव आशुतोष मोहन अग्निहोत्री ने बताया कि साक्षात्कार में दो हज़ार दो सौ छब्बीस अभ्यर्थी बुलाए गए थे। साक्षात्कार एक से चौबीस दिसंबर दो हज़ार बीस तक हुए। इनमें दिव, निदेशक दिव्यांगजन के अधीन पुस्तकालयाध्यक्ष, छात्रावास अधीक्षक, प्रूफ रीडर, मोबिलिटी अध्यापक, निदेशक प्रशिक्षण एवं सेवा योजना के अधीन पुस्तकालयाध्यक्ष, निदेशक महिला, बहुत सारे पदों के बारे में जानकारी दी गई है। और ये जो परिणाम वो जारी कर दिया गया है। और बहुत अच्छी बात है कि कट ऑफ जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं गया है। हालांकि पहले की जो भर्तियां होती थी आज से चार पाँच साल पहले, उनमें जो है कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाता था और ऐसा कभी नहीं हुआ कि पद रिक्त रह गए हों यूपी ट्रिपल एस सी की भर्तियों में। और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि अधीन पुस्तकालय अध्यक्ष पद की अनिवार्य अर्हता रखने वाले अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं हो पाए, ऐसे में ये सभी पद भी रिक्त हो गए। तो देर से आया, दुरुस्त आया और बहुत दिन से विद्यार्थी इसके परिणाम का इंतजार कर रहे थे। अगला जो परिणाम है वो आ सकता है अब जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग इत्यादि का। चलिए अब बात करेंगे दरोगा भर्ती की। दरोगा भर्ती में कल देर शाम को आंसर की जारी कर दी गई और अब जो है तैयारी है नई दरोगा भर्ती की। नई दरोगा भर्ती 2022, मैंने आप लोगों से बताया था कि 2022 में भी दो भर्तियां नई आएंगी। एक तो आर ओ ए आर ओ लोक सेवा आयोग से एक और भर्ती आएगी और एक भर्ती है दरोगा भर्ती की। तो दरोगा भर्ती के जो 850 पद हैं उनके लिए ये भर्ती है। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ कि दरोगा के 850 और पदों पर जल्द होगी शुरू भर्ती प्रक्रिया। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है कि अगले वर्ष ऑनलाइन प्रारंभ करने की तैयारी कैसा क्या है। लेकिन आप लोगों को बता दूं कि आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, जिस तरीके से वीडियो आप लोग देखते हैं, जितने ज़्यादा लोग चालीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार, लेकिन आप लोग लाइक नहीं करते हैं। और जो छात्र शेयर कर सकते हो फेसबुक में, लिंक को नीचे से कॉपी करना है, उसको किसी भी फेसबुक ग्रुप में अपने या व्हाट्सएप ग्रुप में वहाँ पर भेज देना है। तो इस तरीके से करके आप लोग वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थी ऐसी जानकारियाँ उनको मिल सकें। नीचे लिखा है, उत्तर प्रदेश पुलिस में उपनिरीक्षक बनने का सपना संजोए युवाओं को जल्द एक और अवसर मिलेगा। दरोगा भर्ती 2020-21 की ऑनलाइन लिखित परीक्षा संपन्न कराने के बाद में एक ओर इस भर्ती का परीक्षा परिणाम घोषित कराए जाने की तैयारी है, तो वहीं दूसरी ओर उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड उप निरीक्षक के 850 और पदों पर दरोगा भर्ती करने की तैयारी कर रहा है। आगे लिखा है कि आने वाले दिनों में युवाओं के लिए एक और अच्छा मौका होगा। पूर्व में 850 पदों को दरोगा भर्ती 2020-21 के 9534 पदों के साथ शामिल कर परीक्षा कराए जाने की तैयारी थी। जो जो इस बात की चर्चा थी कि 850 पदों को इसी प, इसी भर्ती में जोड़ दिया जाएगा, वो इसमें जोड़े नहीं गए हैं। उसके लिए इस बात पर सहमति बनी है कि इसके लिए अलग से विज्ञापन निकाला जाएगा ताकि और भी विद्यार्थियों को मौका मिल सके। हालांकि तकनीकी कारणों से बोर्ड ने उपनिरीक्षक के 850 पदों पर अलग भर्ती प्रक्रिया कराने का निर्णय लिया है, जिसके तहत अब भर्ती बोर्ड ने अपनी कसरत भी शुरू कर दी है और इसके साथ ही पुलिस रेडियो शाखा के 2244 पदों पर भी भर्ती की जो प्रक्रिया वो चल रही है। यहाँ पर भर्ती के बारे में पूरी जानकारी भी दी गई है कि अगले वर्ष की शुरुआत में भर्तियों से आवेदन लेने की प्रक्रिया शुरू हो सकती है, जिसके बाद भर्ती बोर्ड जून में दरोगा भर्ती की ऑनलाइन परीक्षा भी करा सकता है। 2022 वाली भर्ती की बात हो रही है कि जनवरी फरवरी में इसका विज्ञापन और जून में इसका इसकी लिखित परीक्षा। भर्ती बोर्ड ने पुरुष व महिलाओं को उपनिरीक्षक नागरिक पुलिस, पुरुषों के लिए प्लाटून कमांडर, पीएससी व अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के लिए नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों पर भर्ती को तीन चरणों में परीक्षा करवाई है और ये सब आंसर की के बारे में जानकारी दी गई है जो भर्ती ऑलरेडी चल रही है। तो वहीं पर जो दरोगा भर्ती चल रही है उसके लिखित परिणाम के बारे में भी जानकारी दी गई है कि जल्द आ सकता है नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों पर लिखित परीक्षा का परिणाम। वहीं पर SSC, SI, Delhi police, CAPFS और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर 2019 की जो प्रक्रिया है वो भी आगे बढ़ चुकी है और कल एक परिणाम घोषित किया गया मेडिकल का परिणाम और लिखा 4003 अभ्यर्थियों को इसमें सफलता मिली है शुक्रवार को। नीचे लिखा हुआ कि एसएससी के अधिकारियों का कहना है कि चयनित अभ्यर्थियों को जनवरी अथवा फरवरी महीने के प्रथम सप्ताह से नियुक्ति देने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। अगली सूचना टीईटी में होने वाले एक और बदलाव की है। लिखा है आधा घंटा पहले बंद होगा टीईटी केंद्र का गेट। और उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2021 का पर्चा आउट होने के बाद रद्द की गई परीक्षा की नई परीक्षा तिथि घोषित नहीं हुई, लेकिन तैयारियों ने जोर पकड़ लिया है। नकल विहीन परीक्षा कराना उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी पीएनपी सचिव की प्राथमिकता है। परीक्षार्थियों के पहुंचने के बाद प्रश्न पत्र का पैकेट खोलने की व्यवस्था बनाई जा रही है। इसके तहत परीक्षा शुरू होने से आधा घंटा पहले ही गेट बंद कर दिया जाएगा। यह परीक्षा 28 नवंबर को प्रस्तावित थी, लेकिन प्रश्न पत्र आउट होने से रद्द कर दी गई है। इसलिए जो है बहुत सारी जो बदलाव हैं इस बार आपको देखने को मिलेंगे। लिखा है कि एजेंसी चयन प्रश्न पत्र को कोषागार तक पहुंचा जाने की व्यवस्था को भी परखा जा रहा है। और टीईटी को लेकर के और भी बहुत सारी सूचना है कि दिल्ली के कॉलेज के छात्रों ने दिल्ली में टाइप किया था पेपर। कॉलेज के जो ऐसे साधारण लड़के हैं उनसे इन लोगों ने टाइप करवाया था। यूपीटीटी में घोर लापरवाही हुई थी। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा का पेपर छापने में हुई मिली भगत की जांच में हो रहे खुलासे ने अधिकारियों को भी हैरान कर दिया है। एसटीएफ की ओर से दर्ज किए गए मुकदमे से चौंकाने वाली बातें रोज सामने आ रही हैं। खुलासा हुआ है कि प्रश्न पत्र को अलग अलग भाषा में टाइप करने के लिए दिल्ली में स्कूल कॉलेजों के लड़कों को अनियमित तरीके से बुलाया गया था और गौतम बुद्ध नगर पुलिस कमिश्नरी में दर्ज कराए गए मुकदमे में लिखा गया है कि सचिव परीक्षा नियामक द्वारा जिस R S N Finserv limited को 23 लाख पेपर छापने का ठेका 13 करोड़ में दिया था, उसके पास पेपर छापने के लिए संसाधन ही नहीं थे। ना तो टाइपिस्ट थे सुरक्षित और ना ही उसके पास प्रेस था, कुछ भी नहीं था। लेकिन इन्होंने कमीशन खोरी के चक्कर में ठेका दे दिया था और ऐसा हमेशा से होता है। अच्छा, यहाँ पर तो लिखा है कि टीईटी का जो गेट बंद हो जाएगा, लेकिन अगर परीक्षा केंद्र में ही गेट बंद करवा करके सामूहिक नकल हो तब क्या हो, जैसा कल हुआ। कल के समाचार पत्रों में दिया कि हाईकोर्ट की जो परीक्षा हुई थी उसमें कॉलेज के अंदर जमकर के नकल करवाई जा रही थी। आप लोगों ने वीडियो भी देखा होगा।
और यहाँ पे पुलिस प्रशासन पुलिस प्रशासन हो गई है।
तो ये जो देख रहे हैं ना आप लोग, वाराणसी के एक परीक्षा केंद्र की तस्वीरें हैं जहां पर जमकर के अफरा तफरी हुई है। विद्यार्थियों का आरोप है कि यहाँ पर सामूहिक नकल करवाई जा रही थी हाई कोर्ट की परीक्षा आरओ में, और उसके बाद में इस कॉलेज को ब्लैक लिस्टेड कर दिया गया है। विद्यार्थियों ने जमकर के हंगामा किया। हंगामा नहीं किया होता तो परीक्षा सकुशल संपन्न हो जाती, कट ऑफ आती एक सौ अस्सी, सब विद्यार्थी बाहर हो जाते। हमेशा से हाई कोर्ट की परीक्षाओं की कट ऑफ ज़्यादा गई है, चाहे वो चपरासी की हो चाहे वो आरओ की हो। ये देखिए, ये प्रश्न पत्र दिखाया जा रहा है, यहाँ पर पूरा प्रश्न दिखाया जा रहा है और इस तरीके का जो वीडियो वो कल वायरल हुआ।
ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि नकल करवाने वाले शिक्षक व अभ्यर्थी पर केस। हाईकोर्ट समीक्षा अधिकारी परीक्षा वाराणसी का एक और परीक्षा केंद्र किया गया ब्लैकलिस्ट। परीक्षा केंद्रों में जमकर के आजकल नकल हो रही है, जितनी भी परीक्षाएं हो रही हैं सभी परीक्षाओं में। और नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने इलाहाबाद हाईकोर्ट की रिव्यू ऑफिसर की भर्ती परीक्षा में नकल कराने के मामले में एक शिक्षक और नकल करने वाले अभ्यर्थी के खिलाफ मामला दर्ज कराया है। वाराणसी के परीक्षा केंद्र Arya group of institution Mohan Sarai को ब्लैक लिस्ट कर दिया गया है और इसके कारण इस केंद्र पर शनिवार को होने वाली परीक्षा सहित शेष सभी परीक्षा अब Kashi institute of technology N H two Mirza Murad पर होगी। एनटीए के अधिकारी के मुताबिक इस भर्ती परीक्षा के लिए प्रयागराज सहित उत्तर प्रदेश के 16 शहरों में सत्तासी परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। परीक्षा सुबह और शाम दो शिफ्टों में आयोजित हो रही है और यह परीक्षा लगातार दो पालियों में 12 दिसंबर तक चलेगी। बनारस स्थित केंद्र पर सुबह की परीक्षा शांतिपूर्वक संपन्न हो गई। पता नहीं क्या हुआ क्या नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पर जमकर के नकल होने की सूचना है और बहुत सारे वीडियो, एक वीडियो नहीं है दसियों वीडियो इस इंस्टीट्यूट के वायरल हो रहे हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है कि रद्द हुए दूसरी शिफ्ट के पेपर की परीक्षा से एक हफ्ते पूर्व सूचना दी जाएगी। एनटीए ने संस्थान को ब्लैकलिस्ट करके इसे परीक्षा केंद्र की सूची से बाहर कर दिया है। ये दूसरे नाम से नई एजेंसी बना लेगा, फिर से परीक्षा करेगा, फिर से करप्शन करेगा। ASSISTANT PROFESSOR भर्ती उत्तर कुंजी जारी है। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग ने प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालयों में सैंतालीस विषयों में ASSISTANT PROFESSOR के 2002 पदों पर भर्ती के लिए आयोजित लिखित परीक्षा की अंतिम उत्तर कुंजी शुक्रवार को जारी कर दी है। आयोग ने 18 दिसंबर तक अभ्यर्थियों से आपत्तियां मांगी हैं। अशासकीय महाविद्यालयों में ASSISTANT PROFESSOR भर्ती के लिए लिखित परीक्षा तीन चरणों में हुई थी। तीस अक्टूबर को सोलह विषयों की, दूसरे चरण में तेरह नवंबर को अठारह विषयों की, तीसरे चरण में अट्ठाईस नवंबर को तेरह विषयों की परीक्षा कराई गई थी और अब इसकी जो आंसर की वो जारी हो गई है। इस ईमेल आईडी ये जारी की गई है। यहाँ पर लोग पंजीकृत डाक से भी या इस ईमेल पर अपनी आपत्ति जो है वो दर्ज करा सकते हैं। अब ये, ये, ये जो आपने क्लिप देखी होगी इसके बारे में भी समाचार पत्र में सूचनाएं हैं। इस सीओ को, इस कोतवाल को फिलहाल सस्पेंड कर दिया गया है। एक ये था, एक व्यक्ति था अपने बच्चे को लिए था और दुहाई दे रहा था कि मुझे मत मारो, बच्चे की चोट लग जाएगी। असल में ये होता ये कि हम लोग ऐसे वीडियोस तो देखते हैं, फिर बाद में सोचते हैं कि आगे क्या हुआ होगा, कार्रवाई हुई कि नहीं हुई। तो यहाँ पर देखिए लिखा कि अस्पताल में बच्चे को गोद लिए युवक को पीटने वाला कोतवाल निलंबित, ओपीडी बंद कराने वाले वार्ड बॉय पर तीन एफआईआर। असल में मामला यह है कि एक वार्ड बॉय था, उसने अस्पताल में हड़ताल कर दिया था और रोक दिया था और उस पर पुलिस वाले कार्रवाई कर रहे थे और उस वार्ड बॉय का ये व्यक्ति सपोर्ट कर रहा था और इसी के उसमें फिर पुलिस ने इसको भी पीटना शुरू कर दिया। काफ़ी भयभीत करने वाला ये वीडियो था जो कल वायरल हुआ है। फिलहाल कार्रवाई हो चुकी है। बात करते हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती की, और प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में बहुत सारी सूचनाएं हैं। कल विद्यार्थियों ने जहां पर नई शिक्षक भर्ती के लिए शिक्षा मंत्री के घर का घेराव किया, जी तस्वीरें आप लोग देख सकते हैं। इन विद्यार्थियों को ज़बरदस्ती पुलिस कर्मचारियों ने, पुलिसकर्मियों ने अपनी वैन पर बिठाया और इको गार्डन ले, ले गई और इको गार्डन में इन विद्यार्थियों का आज पांचवें दिन भी लगातार धरना प्रदर्शन चल रहा है। तो वहीं पर उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में बाईस हजार पदों को जोड़ने के लिए भी धरना प्रदर्शन चल रहा है। यहाँ पर लिखा है कि शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों ने भाजपा कार्यालय पर किया प्रदर्शन और ये अभ्यर्थी पिछले पाँच छः महीने से निशातगंज में एससीईआरटी कार्यालय में वहां पर लगातार पानी की टंकी के पास धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ, मंत्री आवास घेरने पहुंचे अभ्यर्थियों को पुलिस ने भेज दिया इको गार्डन, नई शिक्षक भर्ती और बाईस हजार शिक्षक भर्ती और ओबीसी एससी एमआरसी के ये तो तीनों जो छात्र हैं लखनऊ में लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। अगली सूचना लोक सेवा आयोग की है, अंतिम सूचना है, दो परीक्षाओं की तिथि टकरा गई है। लिखा पॉलिटेक्निक प्रवक्ता की तिथि और हाई कोर्ट एपीएस की जो भर्ती है हो रही है, होने वाली है, उसकी परीक्षा एक ही दिन पड़ गई है। विद्यार्थियों ने ज्ञापन दिया है। दोनों ही परीक्षाएं बाईस दिसंबर को प्रस्तावित हैं। इससे प्रतियोगी छात्र परेशान हैं। उनकी मांग है कि आयोग प्रवक्ता परीक्षा बाईस दिसंबर को न करा करके दूसरी तिथि पर आयोजित करवाए। और पहले ही परीक्षा बारह तारीख को होनी थी, फिर विद्यार्थियों ने ज्ञापन दिया था कि हाई कोर्ट की आर ओ ए आर ओ भर्ती चल रही है, आप लोग स्थगित कर दीजिए, तो लोक सेवा आयोग मान गया, बाईस दिसंबर कर दिया। अब फिर विद्यार्थियों ने आपत्ति की है, फिर कह रहा कि जो है बाईस दिसंबर को न करवाई जाए, तो देखते हैं क्या होता है। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।